जहां भारत जियोपॉलिटिक्स में अमेरिका, कनाडा से लेकर यूएन तक में अपनी छाप मजबूत करने में लगा है, तो दूसरी तरफ भारत अपनी आर्थिक शक्ति में इजाफा करने में लगा है। जहां भारत अब चीन को काटने के लिए नेपाल में एक बड़ी फैक्ट्री सेटअप करने की तैयारी में है, जो चीन के लिए जल्दी एक बड़ा सरदर्द बनता हुआ दिखाई देगा। आप जानते होंगे भारत और चीन के बीच में नेपाल को लेकर एक अलग ही जंग छिड़ी हुई है, जिसमें कौन सा देश नेपाल में अपनी उपस्थिति जल्दी मजबूत कर अपनी पकड़ को सुनिश्चित कर सकेगा। और ऐसा लगता है इस कड़ी में भारत बाजी मार ले गया है। दरअसल भारत की सबसे बड़ी बैटरी रिसाइकलिंग फर्म ने नेपाल में अपने कदम रख दिए हैं, जिसमें Lohum आने वाले पाँच सालों में दो लाख बैटरियों को रिसाइकिल करके पच्चीस हजार metric ton raw material Nepal के साथ ही साथ भारत को सप्लाई करेगी। और यहाँ खास बात तो यह है कि नेपाल पहले से ही ईवीज को लेकर चीन से अपनी ज़रूरत की बैटरी और Electric vehicle चीन से इंपोर्ट करता आया है, तो बैटरी की तो नेपाल में कोई कमी नहीं रहने वाली है। मतलब भारत की ये फैक्ट्री अपने बड़े काम को चीन की नाक के नीचे बड़े खास प्लान को पूरी करती हुई दिखाई देगी। और भारत के इस कदम से नेपाल को अपनी पहली बैटरी रिसाइकिल फैक्ट्री मिल चुकी है। तो एक तरह से नेपाल आने वाले समय में बैटरी के रॉ मटेरियल को लेकर एक बड़ा सप्लायर बनकर सामने आएगा, जिससे नेपाल में रोजगार के अवसर बनेंगे। साथ ही साथ नेपाल में विदेशी निवेश दस्तक देता नजर आएगा और ये चीन के बने बनाए जाल को काटने के लिए भी कारगर सिद्ध होगा, क्योंकि चीन बस एक्सपोर्ट करना जानता है, क्योंकि अगर वो अपनी टेक्नोलॉजी साझा करेगा तो उसका धंधा ही चौपट हो जाएगा। पर यहाँ भारत की सोच चीन से बिल्कुल अलग है। भारत सबको साथ लेकर आगे बढ़ने में यकीन करता है, जिसके परिणाम आज सबके सामने हैं। जहां एक तरफ भारत नेपाल में मजबूत होता दिखाई दे रहा है, तो वहीं दूसरी ओर भारत की देखा-देखी में तुर्की को भी कनाडा की गर्दन पकड़ने का अच्छा मौका मिल चुका है। आपको बता दें कि तुर्की कनाडा दोनों ही नाटो के सदस्य देश हैं, पर यहाँ कनाडा ने तुर्की पर एक ऐसे प्रतिबंध लगा रखे हैं जो उसकी ताकत को आधा करने में लगे हुए हैं। आपको बता दें कि 2019 के आसपास तुर्की की तरफ से सीरिया में कुछ कार्रवाई की गई थी, जिसकी वजह से कनाडा ने तुर्की में एक्सपोर्ट किए जाने वाले अपने मिलिट्री इक्विपमेंट पे ही बैन लगा दिया था। और अभी ये चौथा साल है और ये बैन जस का तस ही है, जिसमें स्पेशल सेंसर, सॉफ्टवेयर और, और इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स पर कनाडा द्वारा बैन लगा दिया गया था, क्योंकि कनाडा का आरोप है कि उसने इन इक्विपमेंट का इस्तेमाल अपने एडवांस ड्रोन में किया है, जिसका इस्तेमाल सीरिया में हुआ है। और 2020 में अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में जो युद्ध हुआ है उसमें इन्हीं ड्रोन का इस्तेमाल हुआ है। और तुर्की की अजरबैजान की दोस्ती के ही कारण इस युद्ध में कई मासूम लोग भी मारे गए थे। ये सब देखते हुए कनाडा ने तुर्की जाने वाले अपने सप्लाई को ही रोक दिया और इसी के कारण ही तुर्की का ड्रोन प्रोडक्शन प्रभावित हो रहा है और जिसके चलते अब तुर्की भारत की देखा-देखी में अपनी आवाज़ बुलंद कर रहा है। वैसे कनाडा के फैसले के कारण आज तुर्की ज़्यादा उछल नहीं पा रहा है, वरना वो अजरबैजान की मदद करके आर्मेनिया को और ज़्यादा नुकसान पहुंचाता। वैसे यहाँ दोनों ही ढक्कन देश हैं, जो एक पाकिस्तान की गोद में जाकर बैठ चुका है, दूसरा खालिस्तान का घड़ा भरने में लगा हुआ है।